हमने बहुत सारे कोर्सेज और डिग्रीज़ के ऊपर video बनाए हैं, लेकिन जो आज का video है इसमें हम कंपेयर करने वाले हैं medical versus non medical courses को। तो video बहुत इंटरेस्टिंग होगा। इस video में हमने कुछ क्राइटेरिया रखा है जिनके बेसिस पर हम अपने इन कोर्सेज को जो है आपस में कंपेयर करेंगे। क्राइटेरिया में रहेगा like the duration of courses, the fee details, fee structure and the job and scope opportunities for freshers and business perspective से अगर हम इन दोनों कोर्सेज को देखते हैं, दोनों डिग्रीज को लाइक मेडिकल और नॉन मेडिकल में हम comparison करते हैं तो कैसा रहने वाला है। video बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हुआ आप सभी के लिए। आगे जाने से पहले एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ बतानी है आपको। This video is sponsored by Unacademy. Unacademy पर एक स्पेस जैम एक्सेलरेट टेस्ट होने वाला है 21 November को 11 बजे से सुबह में। इस टेस्ट को देकर आप 100% तक स्कॉलरशिप जीत सकते हैं इन मैथमेटिक्स। कोड यूज़ करना आप CHALKTALK10, आपको 10% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। साथ ही में लेगेसी Practice Batch है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ में IIT-JAM वालों के लिए जो 2022 में IIT-JAM होने वाला है। ये फिजिक्स, मैथमेटिक्स, Biotech और केमिस्ट्री में है। इसमें भी आप CHALKTALK10 कोड यूज़ कर सकते हैं 10% डिस्काउंट के लिए। और स्पेशल प्राइस वीक है IIT-JAM की कैटेगरी में, जिसमें जो इसका सब्सक्रिप्शन का प्राइस है उसको 10% घटा दिया गया है और आपको एडिशनल 10% और चाहिए तो आप मेरा CHALKTALK10 कोड यूज़ कर सकते हैं एडिशनल डिस्काउंट के लिए। चलिए अब अपने video को हम शुरू करते हैं, जिसमें हम बात करेंगे comparison की दोनों ही कोर्सेज में। तो एक तरफ है non medical courses, दूसरी तरफ है medical courses. अगर मैं बात करूं अपने सारे दोनों कोर्सेज के बारे में तो दोनों का ही होमवर्क मैंने अपने IPad पे यहाँ पर करके रखा है और मैं आपको बताना शुरू करता हूँ। बहुत ही मज़ेदार है। आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं किसी भी जानकारी के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ड्यूरेशन की अगर हम बात करें नॉन मेडिकल और मेडिकल में ही, देखिए अगर आप non medical courses को चूज़ करते हैं जैसे कि B.Sc हुआ या फिर और इक्विवेलेंट कोर्सेज कोई भी हो नॉन मेडिकल में, आप B.Sc फूड में कर लो या फिर आप जो है एग्रीकल्चर में कर लो, माइक्रोबायोटेक किसी में भी कर लो, ड्यूरेशन आपकी 3 से 4 साल होगी ग्रेजुएशन की। प्लस अगर हम ड्यूरेशन चेक करेंगे अपने medical courses की तो चाहे आप एमबीबीएस करेंगे, बीडीएस करेंगे, बीएएमएस, बीयूएमएस, तो लगभग 5 साल का आपका ड्यूरेशन होगा। और नॉन मेडिकल वाले में आपके 2 साल की आपकी मास्टर्स डिग्री होगी, प्लस साथ ही में मेडिकल वाले में भी 2 साल की मास्टर डिग्री होगी। तो जो आपका नॉन मेडिकल कोर्स हैं उनमें लगभग कम से भी कम 3 साल का Ph.D होगा। और जो हमारा मेडिकल कोर्सेज हैं उसमें भी अगर हम Ph.D करने जाएंगे, हालांकि Ph.D की वहाँ पर इतनी खासा आपको ज़रूरत है नहीं, आपका पोस्ट ग्रेजुएशन करते ही आपकी जॉब वॉब लग जाएगी, अच्छे से डॉक्टर वॉक्टर बन जाओगे, आराम से पैसा वैसा कमाओगे। लेकिन अगर हम टोटल ओवरऑल ड्यूरेशन की बात करें तो लगभग 8 साल आपका मेडिकल में भी और नॉन मेडिकल में भी दोनों में ही 8 साल लगते हैं लगभग आपके। तो ड्यूरेशन काफ़ी हद तक सिमिलर है। और अगर मैं फ़ी डिटेल्स की बात करूं तो Non medical courses में फ़ी काफ़ी कम होती है। गवर्नमेंट कॉलेज में अगर आप जाओगे तो लाइक मैंने जहाँ से अपना मास्टर्स डिग्री किया है वहाँ पर मेरी पूरे साल की फ़ीस चार हज़ार रुपये से भी कम थी। पहले साल में चार हज़ार के आसपास थी और दूसरे साल में तीन हज़ार के आसपास थी। उसमें भी स्कॉलरशिप मिल जाती है पाँच दस हज़ार रुपये। तो गवर्नमेंट कॉलेज में तो फ़ीस वगैरह कम होती ही है, लेकिन अगर आप एमबीबीएस करने के लिए जाओगे गवर्नमेंट कॉलेजेस में, वहाँ पर फ़ीस की आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम आएगी नहीं। लेकिन मेन बात यह है, अगर आप प्राइवेट कॉलेज से non medical courses को करने जाओगे तो पचपन हज़ार, साठ हज़ार, ज़्यादा से ज़्यादा एक लाख रुपए एक साल की फ़ीस होगी नॉन मेडिकल के केस में। लेकिन अगर medical courses में बात करेंगे आप M B B S, B D S, B A M S, B U M S कुछ भी करेंगे प्राइवेट कॉलेज से, तो वहाँ पर फीस एम बी बी एस की पाँच साल की एक करोड़ रुपए होगी। तो ये बहुत ही ज़्यादा है कंपेयर करने पर मेडिकल वर्सेस non medical में। तो इसमें भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अपना प्राइवेट कॉलेज से एम बी बी एस करना चाहते हो तो मैं ये आपको पर्सनली रिकमेंड करूँगा, आप अपने एक करोड़ रुपए खर्च मत करो, आपका पच्चीस से तीस लाख में काम हो जाएगा। आप कहीं अब्रॉड से कर लो एम बी बी एस, वापस आके इंडिया में आप अपनी प्रैक्टिस वगैरह करना, जो भी करना। इस बारे में अगर आपको डिटेल्स चाहिए, लाइक आपका अब्रॉड से कैसे करनी है एमबीबीएस, कितना खर्चा होगा, फी डिटेल्स क्या है, सब कुछ ए टू जेड, तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दो लिंक मिलेंगे, गूगल फॉर्म का एक व्हाट्सएप का, दोनों में से किसी भी लिंक पे चले जाइए, आपको एक कॉल बैक आएगा, वो आपको सारी details, each and every details बिल्कुल एकदम अच्छे से समझा देंगे और आपका सारा कुछ अरेंज भी कर देंगे। तो उस लिंक पर जा सकते हैं आप, बिल्कुल आपको सारा काम आसान हो जाएगा। हम हैं उस चीज़ के लिए, टेंशन मत लीजिए आप बिल्कुल भी। तो ये फ़ी की बात हो गई, लेकिन अब बात करते हैं जॉब अपॉर्चुनिटीज़ और स्कोप्स के बारे में मेडिकल वर्सेस non medical में। तो जब हम non medical courses को चूज़ करते हैं, चाहे वो B.Sc में हमने फूड साइंस चूज़ कर लिया है, biotech, micro, agriculture, botany, zoology, anything हमने कुछ भी चूज़ कर लिया है, तो यहाँ पर क्या रहेगा, अगर फ्रेशर्स हैं B.Sc के बाद जॉब करने के लिए जा रहे हैं या M.Sc के बाद जॉब करने के लिए जा रहे हैं, तो आपको हार्डली पंद्रह हज़ार रुपये की जॉब मिलेगी फ्रेशर्स के केस में। वो अलग बात है कि आपका अपने किसी अच्छे इंस्टीट्यूट से किया है, like A M U, B H U, J N U, Hamdard, या फिर कहीं आई आई टीज़ वगैरह से अपना किया है ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, वहाँ आपका पैकेज अच्छा लग जाएगा। लेकिन सबको तो नहीं मिलते हैं वहाँ पर सीट, बहुत सारे लोग होते हैं जो नॉर्मल प्राइवेट या फिर गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से करते हैं। तो वहाँ पर आपको क्या रहेगा, पंद्रह मैक्सिमम बीस हज़ार रुपये आपको एज अ फ्रेशर आपको जो सैलरी मिलेगी। लेकिन मेडिकल के केस में क्या है, अगर आपने एमबीबीएस किया और एमबीबीएस के बाद में कोई डिप्लोमा विप्लोमा कर लिया छोटा मोटा और आपने जाके जॉब शुरू कर दी कहीं पर, तो आपको आराम से जो है पच्चीस से तीस हज़ार रुपये सैलरी मिल जाएगी फ्रेशर्स को भी। तो यहाँ पर भी ये एक बेनिफिट है। प्लस और मैं अपॉर्चुनिटीज़ की बात करूँ, एमबीबीएस में क्या रहेगा, आपको प्रेफरेंस, आपको नेम, फेम और ये सारी चीज़ें भी ज़्यादा मिलती हैं, उनको ज़्यादा इज्जत दी जाती है। I don't know why ऐसा क्यों है हमारे इंडिया में, लेकिन ऐसा है। जो मेडिकल स्टूडेंट्स होते हैं उनको ज़्यादा इज्जत दी जाती है, उनको ज़्यादा सैलरी दी जाती है, उनको सब लोग, उनके हर जगह पूछ होती है। तो ये काफ़ी मतलब डिस्गस्टिंग सा लगता है मुझे भी यार, मैं भी सोच रहा हूँ medical courses में एडमिशन ले लूँ। तो ये हो गई कुछ जॉब वगैरह की बात में। हालांकि जो गवर्नमेंट गवर्नमेंट जॉब्स निकलती हैं वो भी मेडिकल वालों के लिए अलग निकलती हैं, नॉन मेडिकल वालों के लिए अलग निकलती हैं। तो जॉब वगैरह तो आपको गवर्नमेंट अगर करनी है तो आप कोई किसी में भी कर लो, तो फिर तो मैटर ही नहीं करता है कि आप एमबीबीएस में जाओ या नॉन मेडिकल में जाओ। हाँ, ये डिफरेंस यहाँ पर डिफरेंस है कि आप मेडिकल में रहोगे तो आप एज अ डॉक्टर कहीं पर वर्क करोगे, नॉन मेडिकल में रहोगे तो आपको कहीं भी असिस्टेंट असिस्टेंट में घुसेड़ देंगे वो, आपको घंटा उनको घंटा फर्क नहीं पड़ेगा कि आप कहाँ जॉब कर रहे हो। सो, लेकिन करते तो हैं। उसमें एक और पॉइंट इंपॉर्टेंट ये है कि बिजनेस पर्सपेक्टिव के पॉइंट से अगर हम इन दोनों ही कोर्सेज को देखें, मेडिकल और नॉन मेडिकल को, तो कैसे रहने वाली हैं सारी की सारी चीज़ें। बिजनेस पर्सपेक्टिव में अगर हम नॉन मेडिकल में जाएंगे तो वहाँ पर कुछ कोर्सेज हैं, लाइक अगर आपने अपने मान लीजिए नॉन मेडिकल में हो आप, लेकिन आपको अपना लेबोरेटरी लगाना है, लाइक आपको डायग्नोस्टिक्स लेबोरेटरी लगाना है, तो उस कंडीशन में आपके पास में Ph.D होना चाहिए मेडिकल माइक्रोबायोलॉजी में। तो मेडिकल माइक्रोबायोलॉजी में अगेन Ph.D, तो यहाँ पर ये फिर मेडिकल से रिलेटेड फील्ड हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको ज़्यादा कुछ मिलेगा नहीं, ना ही आपको B.Sc फूड माइक्रो से या फूड साइंस से करके आपको कोई लाइसेंस मिलने वाला है। रजिस्ट्रेशन वगैरह करवा सकते हैं आप अपना, लाइक कुछ भी आप फूड इंडस्ट्री लगाते हैं तो लाइसेंस तो भाई किसी को भी मिल जाता है एफएसएसआई से, अगर आपने सारे क्राइटेरिया पूरा कर रखा है तो लाइसेंस किसी को भी मिल रहा है। B.Sc फूड स्पेशल फ़ायदा क्या हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। तो लेकिन अगर हम Medical courses की बात करते हैं तो वहाँ पर बहुत सारे बिजनेस पर्सपेक्टिव से हमारे बहुत सारे फ़ायदे हैं। लाइक आप अपना क्लिनिक जो होता है अपना खुद का प्राइवेट क्लिनिक चला सकते हैं, एक हो गया। आप अपना पर्सनल अपना हॉस्पिटल चला सकते हैं, दूसरा हो गया प्राइवेट हॉस्पिटल चला सकते हैं। तीसरा मेडिकल डिग्री के ऊपर और भी अपना खुद का लेबोरेटरी लगा सकते हैं, अगर आप एमडी माइक्रोबायोलॉजी है आपके पास में, या रेडियोलॉजी में अपना अपना पोस्ट ग्रेजुएशन या डिप्लोमा वगैरह किया है तो अपना डायग्नोस्टिक्स रेडियोलॉजी में लगा सकते हैं। तो बिजनेस पर्सपेक्टिव से भी medical is superior than non medical. हालांकि ऐसा नहीं है कि मेडिकल में सब कुछ है, आप नॉन मेडिकल में भी अगर आपका देखिए कहाँ फ़ायदा रहेगा, अगर आपको रिसर्च फील्ड में जाना है, लाइक अगर आपको बॉटनी में रिसर्च करनी है तो आप B.Sc botany, M Sc botany, Ph.D भी इसी फील्ड में चले जाओगे, या फिर आपको माइक्रो में, बायोटेक में, वायरोलॉजी में, बैक्टीरियोलॉजी में रिसर्च फील्ड में जाना है तो आप जो है non medical courses को चूज़ कर सकते हैं, B.Sc, M.Sc और Ph.D. वहाँ पर भी क्या रहेगा, M.Sc करने के बाद में आप जो हैं, आप जैसे आप M.Sc में एडमिशन लेते हैं, आप तैयारी कीजिए नेट जेआरएफ की, जो जूनियर रिसर्च फेलो का एग्ज़ाम होता है फेलोशिप का, उसमें आपको लगभग पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये पर मंथ के भी मिलेंगे और आपको Ph.D करने के लिए भी मिलेगा। तो again it's a good option. उसके बाद में अगर आपको एकेडमिक्स लाइन में जाना, लाइक आपको प्रोफेसर बनना है, assistant professor, associate professor, teaching वाली लाइन में जाना है, तो भी आप जो है B.Sc करने के बाद में, M.Sc करने के बाद में अगर आपका नेट क्वालिफाई हो जाता है तो आप असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब कर सकते हैं, गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगी आपको, उसके लिए आप एलिजिबल हैं। प्लस साथ ही में अगर आपको और भी टीचिंग लाइन में जाना है तो भी आप इस फील्ड में जा सकते हैं। अगर आपको एमबीबीएस वालों को पढ़ाना है तो आप लाइक मेडिकल माइक्रो से Ph.D. कर लीजिए या सिंपल माइक्रो से कर लीजिए, अप्लाइड माइक्रो से Ph.D. कर लीजिए, तो भी आप एलिजिबल हो जाते हैं। किसी भी प्राइवेट कॉलेज में जाके एमबीबीएस वालों को पढ़ाओ यार, <laughs> तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है, मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ। बाकी आपकी क्या राय है इस बारे में मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, और अपना कोई भी आपकी ओपिनियन, आपका कोई भी राय हो कमेंट करके बताइए। कोई आपका कोई डिमांड हो, कोई विश हो, किसी किसी टॉपिक के ऊपर आप लेक्चर चाहते हैं तो मुझे नो डाउट कमेंट करके बता सकते हैं। Instagram पर कनेक्ट कर सकते हैं आप हमारे साथ में। और अगर आपको अपना प्राइवेट कॉलेज से एमबीबीएस करना चाहते हैं तो मैं अगेन कहूँगा मत करना, कहीं अब्रॉड से कर लो, उसकी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर खुद को उस पर रजिस्टर कर लीजिए। रजिस्टर भी नहीं करना है भाई, व्हाट्सएप लिंक पे तो सिर्फ क्लिक करके मैसेज भेज देना है, और गूगल फॉर्म में आपको अपना कॉल नंबर वगैरह देना पड़ेगा, सारी डिटेल्स आपको समझा देंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.